दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल में prince learning center में। आज हम marketing management का unit 5 पढ़ने जा रहे हैं। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने unit 1, unit 2, unit third, unit fourth नहीं देखा है सो आप जाइए, पहले आप उन वीडियोस को देखो ताकि तभी आपको unit 5 समझ में आएगा, क्योंकि marketing management एक सीरीज़ वाइज चलता है। अगर आपको पहले का बेसिक समझ में नहीं आया तो आगे का बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। So let's start the class. So आज का हमारा टॉपिक होगा, आज हम बात करेंगे इस यूनिट में प्राइसिंग के बारे में। ये हमारी video का पार्ट 1 है, पार्ट 2 हम कल पढ़ेंगे। सो, आज हम पढ़ रहे हैं प्राइसिंग, मतलब मूल्य निर्धारण। मूल्य निर्धारण कैसे होता है, तो ये क्या है, मतलब इसके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन नंबर 1 जो पेपर में आता है वो ये है कि कीमत निर्धारण या दूसरे लैंग्वेज में बोले तो मूल्य निर्धारण क्या है, ये कीमत से किस प्रकार भिन्न है। मतलब एक तो होता है प्राइस और और यहाँ पर आज हम सीख रहे हैं प्राइसिंग के बारे में, तो ये प्राइस से कैसे डिफरेंट है इसके बारे में सीख रहे हैं। तो कीमत निर्धारण का अर्थ सरल शब्दों में मूल्य निर्धारण वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत किसी उत्पाद या सेवा का मौद्रिक मूल्य निर्धारित किया जाता है। यह कार्य उत्पाद उत्पाद के विक्रय से पूर्व किया जाता है। इस प्रक्रिया में मूल्य निर्धारण के उद्देश्यों, मूल्य को प्रभावित करने वाले तत्वों, मूल्यों, नीतियों एवं व्यूह रचनाओं का निर्धारण किया जाता है। प्रोकोरी के अनुसार किसी समय विशेष पर ग्राहकों के लिए उत्पाद के मूल्य को परिणामात्मक रूप में परिवर्तित करने की कला को कीमत निर्धारण कहते हैं। तो शॉर्ट लैंग्वेज में अगर हम कहें कि कीमत निर्धारण क्या होता है, तो मैं कीमत निर्धारण एक तरह की प्रक्रिया होती है कि जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जिसके अंदर उत्पाद का या सेवा का एक मौद्रिक मूल्य डिसाइड किया जाता है। और ये काम बहुत पहले ही स्टार्ट कर दिया जाता है जब प्रोडक्ट बना भी नहीं था, क्योंकि कंपनी को ये डिसाइड करना पड़ता है कि वो अपनी प्रोडक्ट की कीमत क्या रखेगी। और मतलब इन सारी चीज़ों को निर्धारण करना, ये सारी जो एक्टिविटीज़ इंक्लूड होती है, इन सभी चीज़ों को हम कीमत निर्धारण कहते हैं, क्योंकि प्राइस का क्या हो रहा है, डिसीजन लिया जा रहा है। तो अगर हम निष्कर्ष में कहें कि कीमत निर्धारण क्या है, तो मूल्य निर्धारण एक प्रबंधकीय कार्य है जिसमें लाभप्रद विक्रय हेतु मूल्य के उद्देश्य, लोचशीलता, मूल्य को प्रभावित करने वाले तत्वों, उत्पाद के मौद्रिक मूल्य एवं मूल्य नीतियों का निर्धारण करना तथा मूल्य नीतियों का क्रियान्वयन एवं नियंत्रण शामिल है। सो मूल्य निर्धारण क्या है, एक प्रबंधकीय कार्य है, मतलब कोई छोटा मोटा कार्य नहीं है, ये एक मेन फैक्टर है मार्केटिंग मिक्स का, जो हमने मैंने हाँ ये उसका थर्ड फैक्टर है जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो हमें याद रखना है। इसमें लाभ प्राप्त करने के लिए बहुत सारे उद्देश्यों को, लोचशीलता और मूल्य को प्रभावित करने वाले बहुत सारी चीज़ें होती है जो उत्पाद के मौद्रिक मूल्य और नीतियों को निर्धारण करने में हेल्प करती है और इसमें इंक्लूड होती है। इन सारी चीज़ों को ही हम मूल्य निर्धारण बोलते हैं या तो प्राइस प्लानिंग बोलते हैं। तो कीमत क्या है, ये भी पढ़ लेते हैं। हमने pricing के बारे, pricing के बारे में पढ़ा कि pricing हमारी क्या होती है, कि pricing के बारे में पढ़ा। इसके अंदर तो बहुत सारी सेवा, बहुत सारी प्रक्रिया, ये एक प्रक्रिया, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। तो हमारा प्राइस, तो फिर प्राइस क्या है? जब किसी उत्पाद का मूल्य मुद्रा में अथवा किसी अन्य मौद्रिक विनिमय माध्यम में व्यक्त किया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? कीमत। जैसे मैं दुकान पर गया, मैंने बोला कि अंकल ये कितने का है, तो वो मुझे कुछ प्राइस बताएंगे, वैल्यू बताएंगे उसकी कि ये इतने पैसों का है। तो उसको मतलब जो उत्पाद का एक मुद्रा वैल्यू, मुद्रा में जो उसकी वैल्यू होती है पैसों के रूप में। इसकी कुछ विशेषताएं पढ़ लेते हैं। कीमत किसी उत्पाद या सेवा का मौद्रिक मूल्य है, सही बात है। कीमत उपयोगिता वाली वस्तु या सेवाओं के लिए क्या की जाती है? चुकाई जाती है। मतलब कीमत तभी तो चुकाई जाएगी जहाँ से हमें क्या मिल रहा हो, फ़ायदा मिल रहा हो, जहाँ पर वस्तु या सेवाओं के वस्तु मिल रही हो या तो सेवाएं मिल रही हो। मूल्य में वह सब कुछ सम्मिलित है जो एक उपभोक्ता कुछ प्राप्त करने के बदले चुकाता है। क्योंकि मैं अगर कोई चीज़ खरीदूंगा तो मैं उसके लिए पैसे तभी पे करूँगा जब वो मुझे कुछ, वो वस्तु मुझे कुछ दे रही हो। उत्पाद या सेवा के मूल्य में कई घटकों का योग शामिल हो सकता है, जैसे उत्पाद का मूल्य है, उत्पाद के साथ प्रदत्त सेवाओं और लाभों का मूल्य है, उत्पाद की गारंटी और आश्वासनों का मूल्य है, उत्पाद के साथ जुड़े सहायक उत्पादों का मूल्य इत्यादि। तो ये इसकी कुछ विशेषता है हमारी कि उत्पाद या सेवा का मौद्रिक मूल्य होता है, वस्तु और सेवाओं के लिए चुकाई जाती है कि मूल्य वह सब कुछ होता है उसमें। तो ये हमारी कुछ विशेषताएं थी। I hope आपको पहला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा कि pricing क्या होती है, फिर प्राइस क्या होता है और फिर उसकी विशेषता, उसकी विशेषताएं क्या होती है। तो pricing हमने समझ लिया है कि pricing एक प्रबंधकीय कार्य है और इसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है जिसको, जिसके ऊपर फोकस करना पड़ता है। फिर इसकी कुछ विशेषताएं होती है वो भी हमने पढ़ लिया। फिर हमने कीमत के बारे में पढ़ा कि कीमत एक मुद्रा होती है। अब हम पढ़ रहे हैं सेकंड क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विपणन में कीमत निर्धारण का क्या महत्व है। तो अब हम ये पढ़ रहे हैं what is the significance of pricing in marketing. तो विपणन में कीमत निर्धारण, तो हम, हमने पहले भी पढ़ा मार्केटिंग में इसका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ये फोर एलिमेंट थे जो हमने पढ़े थे, जो कि ये उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। अगर कीमत ही सही नहीं होगी तो बाकी सब कुछ बेकार होगा। तो इसलिए कीमत भी मैटर करती है, क्योंकि अगर उपभोक्ता को कीमत पसंद ही नहीं आई तो फिर वो उस चीज़ को नहीं खरीदेगा। इसलिए कीमत निर्धारण जब की जाती है तो सोच समझ के की जाती है। सो आइए हम इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर लेते हैं। तो कीमत निर्धारण का महत्व है। कीमत निर्धारण का विपणन प्रबंधन का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। प्रत्येक संस्था अपने उत्पादों एवं सेवाओं का मूल्य निर्धारित करके ही उन्हें बाजार में प्रस्तुत करती है। किसी भी फर्म की कीमत नीतियां तथा कीमत निर्णय उसके लाभ हानि को गहन रूप से प्रभावित करते हैं। वास्तव में किसी फर्म की सफलता या विफलता एक निश्चित सीमा तक उसके द्वारा अपनाई जाने वाली कीमत नीतियों एवं व्यूह रचना पर निर्भर करती है।
तो हम कुछ पॉइंट्स देखते हैं कि मार्केटिंग में ये प्राइसिंग क्यों इम्पोर्टेंस है। तो पहला पॉइंट है हमारा संस्था के लिए महत्व है। संस्था के लिए क्या क्या महत्व है ये पढ़ लेते हैं। संस्था के लिए महत्व है कि ये विपणन मिश्रण विपणन मिश्रण का महत्वपूर्ण घटक है। हमने पहले भी पढ़ा था मार्केटिंग मिक्स के बारे में, इसके बारे में एक यूनिट थी पूरी, हमने अच्छे से डिस्कस करा था इसके बारे में। तो ये इसका एक मोस्ट इम्पोर्टेंट एक एलिमेंट है जिसके बिना बिजनेस सक्सेसफुल नहीं हो सकता है। तो कीमत विपणन मिश्रण के विभिन्न घटकों जैसे उत्पाद, उत्पाद भी एक घटक था, कीमत था, स्थान था और संवर्धन था। मतलब हमने फोर पी स्टडी करे थे अच्छे से, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको पहले आप मेरी पहले की वीडियोस को देखोगे तो आपको समझ में आएगा। ये विपणन लक्ष्य की प्राप्ति में अत्यधिक सहायक होती है। तो हम पढ़ रहे हैं सबसे पहले कि संस्था के लिए क्या-क्या महत्व होता है मार्केटिंग के अंदर प्राइसिंग का। दूसरा क्या है, ये उत्पाद छवि का निर्माण करता है। कीमत द्वारा ग्राहकों में क्या होती है, उत्पाद छवि का विकास किया जा सकता है। कीमत उत्पाद के प्रति ग्राहक धारणा को अनुकूल या प्रतिकूल बनाती है। सही कीमत निर्धारण करके उत्पाद को लोकप्रिय बनाया जा सकता है। थर्ड पॉइंट हमारा विपणन का केंद्र बिंदु, मतलब मार्केटिंग का ये सेंटर पॉइंट होता है। कीमत संपूर्ण विपणन प्रक्रिया का सार तत्व केंद्र बिंदु है, क्योंकि उत्पाद, विज्ञापन, विक्रय, संवर्धन, भौतिक वितरण आदि निर्णय भी कीमत घटक को ध्यान में रखकर लिया जाता है। मतलब जो भी एडवर्टाइजमेंट होगा, जो भी सेल्स प्रमोशन होगा, जो भी चीज़ें की जाएगी वो सारा कीमत को देखते हुए, मद्देनजर रखते हुए काम किया जाएगा। थर्ड हमारा ये है कि ये विभिन्न बातों का प्रतीक है। कीमत के संबंध में लिए गए निर्णय कई बातों को दर्शाते हैं, जैसे उपभोक्ता उत्पाद को कितना महत्व देता है, उत्पाद के क्रेता कौन है, फर्म की लाभदायकता की स्थिति क्या है। पांचवा पॉइंट हमारा ये है जो संस्था को होता है आय का ये स्रोत है। कीमत व्यवसाय में आय और लाभों का सृजन करती है। फिलिप कोटलर के अनुसार कीमत विपणन मिश्रण का अकेला ऐसा तत्व है जो फर्म में आय उत्पन्न करता है, जबकि अन्य दूसरे सभी घटक क्या करते हैं, लागत उत्पन्न करते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है कि बाकी सारे घटक तो लागत पैदा करते हैं, बट यही एक ऐसा घटक है जो इनकम जनरेट करता है। Price is the only element in the market mix that produces revenue while the other elements produce cost. छठा पॉइंट हमारा है जो संस्था को होता है मार्ग निर्धारण। कीमती उत्पाद की मांग का क्या करता है, निर्धारण करता है। उत्पाद की उचित कीमत रखकर विक्रय में क्या की जा सकती है, वृद्धि की वृद्धि की जा सकती है। बाजार अंश का निर्धारण करता है। उचित मूल्य मूल्य नीति को अपनाकर बाजार मांग में संस्था का भाग अधिकाधिक किया जा सकता है। प्रतिस्पर्धी क्षमता, श्रेष्ठ मूल्य निर्धारण नीति से संस्था की प्रतिस्पर्धी क्षमता में वृद्धि हो जाती है। उत्पाद लक्षणों का निर्धारण, मूल्य एक महत्वपूर्ण घटक है जो उत्पाद के सभी लक्षणों अर्थात किस्म, रंग, रूप, डिजाइन, आकार, पैकेजिंग आदि को प्रभावित करता है। तो ये हमारे पॉइंट्स है। टेंथ पॉइंट हमारा यह है संवादात्मक क्रियाओं का निर्धारण करना। कीमत संवादात्मक क्रियाओं या विक्रयों को प्रचार की गतिविधि के स्तर को भी निर्धारित करती है। पेपर में हमें इतने पॉइंट लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, जस्ट हम ज़्यादा से ज़्यादा दस पॉइंट नाइन पॉइंट्स ऐसे करके लिख सकते हैं, क्योंकि बीस नंबर का क्वेश्चन हमें अटेंड करना है। ग्राहक वर्ग का निर्धारण किया जाता है, ये भी एक फ़ायदा है। मूल्य के आधार पर ग्राहक वर्ग का भी निर्धारण किया जा सकता है, उच्च मूल्य निर्धारित करके धनी वर्ग के ग्राहकों को आकर्षित किया जा सकता है। ट्वेल्व पॉइंट हमारा है समन्वित निर्णय। कीमतों का इस दृष्टि से भी महत्व है कि कीमत निर्णयों का संतुलित होना आवश्यक है, क्योंकि कीमतें अनेक पक्षों जैसे मध्यस्थ, पूर्तिकर्ता, सरकार, प्रबंधक, कर्मचारी, उपभोक्ता, साहसी आदि को प्रभावित करती है। लोचशील घटक, मूल्य एक ऐसा घटक है जिसके आवश्यकता अनुसार परिवर्तित किया जा सकता है। तो ये तो था हमने संस्था के लिए क्या फ़ायदा होता है मार्केटिंग के अंदर प्राइसिंग का। अब हम पढ़ लेते हैं उपभोक्ताओं के लिए क्या महत्व है। तो जल्दी जल्दी कवर करते हैं इसको भी कि उचित मूल्य, उचित मूल्य नीति के कारण उपभोक्ताओं को उत्पाद उचित मूल्य पर मिल जाता है। पहला फायदा क्या होता है कि वो जो पॉलिसी अपनाई जाती है उचित मूल्य की, उसके कारण हमें फ़ायदा हो जाता है। क्रय नियोजन, उचित मूल्य नीति से उपभोक्ता अपने पास उपलब्ध राशि से अधिकाधिक वस्तु की क्रय योजना बना सकता है। सुगमता मतलब ईजिली, मूल्य के आधार पर विभिन्न ब्रांड के उत्पादों की तुलना करना सुगम हो जाता है। किस्म का अनुमान, मूल्य के आधार पर वस्तु की उपयोगिता या किस्म का अनुमान लगाया जा सकता है। बजट संतुलन, उचित कीमत नीति के कारण उपभोक्ता मूल्य के उतार चढ़ाव हो जाता है तथा उसका बजट संतुलित रहता है। तो ये भी एक पॉइंट है हमारा जो उपभोक्ताओं को फायदा होता है, बजट में संतुलन मिल जाता है। फिर अब पढ़ लेते हैं अर्थव्यवस्था के लिए क्या महत्व है मार्केटिंग के अंदर प्राइसिंग का, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। तो राजस्व को स्रोत मिलता है, मूल्य राजस्व प्राप्ति का एक बड़ा स्रोत है। उत्पादों पर उत्पादन शुल्क, बिक्री कर आदि ये सब टैक्स लगाना, इससे गवर्नमेंट को क्या होता है, फायदा होता है। मुद्रास्फीति पर नियंत्रण होता है, मूल्य स्तर को नियंत्रित करके मुद्रास्फीति पर नियंत्रण रखा जा सकता है। संसाधनों का मूल्य निर्धारण होता है, भूमि, श्रम, पूंजी, साहस, प्रबंध आदि सभी उत्पादन साधनों का पारिश्रमिक सामान्य कीमत स्तर से प्रभावित होता है। फोर्थ पॉइंट हमारा है अर्थव्यवस्था का नियमन। मूल्य स्तर से देश में उत्पादन, वितरण, राजस्व, रोजगार, राष्ट्रीय आय, विनियोग आदि का निर्धारण होता है। तो ये हमारा फोर्थ पॉइंट था। सो आई होप आपको दो क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अभी तक हमने प्राइसिंग के बारे में समझा कि प्राइसिंग क्या होती है, उसकी कुछ विशेषताओं के बारे में पढ़ा। देन हमने सेकंड क्वेश्चन में विपणन में प्राइसिंग का क्या रोल है उसके बारे में हमने समझा, जिसके हमने कुछ पॉइंट्स देखे, उपभोक्ताओं के लिए क्या महत्व होता है, संस्था के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए। अब हम पढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर थ्री जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मूल्य निर्धारण के उद्देश्यों को संक्षेप में स्पष्ट कर रहे हैं, कभी-कभी पेपर में ये भी आता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मूल्य निर्धारण के उद्देश्य पढ़ लेते हैं। एक निर्माता को वस्तु के मूल्य को निर्धारित करने से पूर्व यह निश्चित करना आवश्यक है कि उसका उद्देश्य क्या हो, जिससे उन्हीं के अनुरूप मूल्य नीतियों को अपनाया जा सके। मूल्य संबंधी उद्देश्य व्यवसायिक उद्देश्यों के अनुरूप होने चाहिए।
मूल्य निर्धारण के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित हैं। कुछ फर्में अपनी कुल विनियोजित पूंजी पर एक निश्चित प्रतिफल प्राप्त करने के लिए मूल्य निर्धारित करती है। यह तभी संभव है जब फर्म का बाजार पर परिपक्व नियंत्रण हो। तो पहला मूल्य निर्धारण के जो पहला उद्देश्य यह है कि जो फर्में होती है ना, वो इन्वेस्टमेंट तभी करती है जब उनको क्या मिलता हो, रिवॉर्ड मिलता हो, और इसके बेसिस पर वो मूल्य निर्धारित करती है। मूल्यों के अनावश्यक उतार चढ़ाव दूर करने के लिए मूल्यों में स्थिरता लाना भी मूल्य निर्धारण का क्या हो सकता है, उद्देश्य हो सकता है। मूल्य में समय समय पर उतार चढ़ाव क्रेता पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालते हैं, जो एक विक्रेता की दृष्टि से उचित नहीं है। मूल्य की स्थिरता से नियोजित तथा नियमित उत्पादन संभव होता है और फर्म को अत्यधिक जोखिम नहीं उठानी पड़ते हैं। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट था कि मूल्य के अनावश्यक उतार चढ़ाव दूर करने के लिए मूल्यों में स्थिरता लानी पड़ती है, क्योंकि अगर प्राइस बार बार बढ़ता घटता रहेगा तो उपभोक्ता को पसंद नहीं आएगा और वो खरीदना छोड़ देगा। फिर थर्ड पॉइंट हमारा यह है कि प्रत्येक फर्म अपने अस्तित्व को स्थिर रख स्थिर रखने तथा व्यवसाय का विस्तार करने के लिए बाजार का बाजार की कुल मांग का एक हिस्सा प्राप्त करना चाहती है। यह उद्देश्य दो प्रकार के हो सकते हैं, बाजार हिस्सा बनाए रखना, बाजार हिस्से में वृद्धि करना। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वस्तु को कम मूल्य पर बेचना पड़ता है। तो अगर ये भी एक थर्ड पॉइंट है जो कि एक मूल्य मूल्य निर्धारण का उद्देश्य कि बाजार में अपने आप को बनाए रखना, टिके रहना, वहाँ पर वृद्धि करना, इसके लिए उन्हें अपनी वस्तु को कम दाम पर बेचना पड़ता है। फोर्थ है कि आज प्रतियोगिता का सामना करना व्यवसाय का मुख्य उद्देश्य बन गया है। प्रत्येक फर्म अपनी वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्य इस प्रकार निर्धारित करती है कि प्रतियोगी फर्म उसके ग्राहकों को ना तोड़ सके और उसकी बिक्री क्या रहे, इस तरह। तो मूल्य निर्धारण करते समय ये भी एक मेन पर्पस है जो कि डिसाइड करना पड़ता है। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा किसी उत्पाद के मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले विभिन्न घटकों को स्पष्ट रूप से समझाना है। तो अभी तक हमने प्राइसिंग के बारे में समझा, विपणन विपणन में मार्केटिंग की वैल्यू पढ़ी, क्या महत्व था, फिर हमने मूल्य निर्धारण के कुछ उद्देश्य को समझा जिसके अंदर कुछ पॉइंट्स थे हमारे क्वेश्चन नंबर फोर। अब उत्पाद के मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले कारक बताने, तो इसको भी जल्दी से कवर कर लेते हैं। मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले घटक, किसी उत्पाद का मूल्य निर्धारण करते समय अनेक घटकों को ध्यान में रखना पड़ता है, अर्थात मूल्य निर्धारण को कई घटक प्रभावित करते हैं। उत्पाद की मांग, उत्पाद की मांग एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है। पहला क्या है, उत्पाद की मांग उत्पाद के मूल्य को प्रभावित करता है। मांग मूल्य निर्धारण की एक आधारशिला है। मांग के आधार पर वस्तु का मूल्य क्या किया जाता है, निर्धारित किया जाता है। जब वस्तु की मांग कैसी होती है, बेलोचदार होती है, जो वस्तु का मूल्य अधिक अधिक हो सकता है, क्योंकि मूल्य बढ़ाने में वस्तु की मांग में कमी नहीं आती है। यदि वस्तु की मांग सापेक्ष लोचदार है तो वस्तु का मूल्य कम रखना चाहिए। जैसे जैसे मूल्य बढ़ेगा वस्तु की मांग में कमी आती जाएगी। विपणनकर्ता को वस्तु की मांग की लोच को ध्यान में रखकर उत्पाद उत्पाद का मूल्य निर्धारित करना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट हमने पढ़ा कि डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट. अगर अगर वस्तु की जो मांग है वो अगर बेलोचदार है तो वस्तु का जो मूल्य है ना वो अधिक रखा जा सकता है, बट अगर लोचदार होती है तो फिर हमें ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे वस्तु का मूल्य बढ़ेगा उसकी मांग भी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, क्योंकि उल्टा रिलेशनशिप है। तो ये हमारा पहला पॉइंट था। आई होप आपने मांग के बारे में पहले भी पढ़ा होगा कि मांग बेलोचदार और लोचदार से हमारा क्या मतलब होता है। तो मांग बेलोचदार से मतलब होता है कि जो वो एकदम स्थिर रहेगी, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो अगर वो स्थिर रहेगी तो फिर वस्तु का मूल्य अधिक रखा जा सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर वो लोचदार रहेगी मांग, मतलब चेंज होती रहेगी, तो जैसे जैसे चेंज होती जाएगी तो वैसे वैसे मूल्य बढ़ेगा और वस्तु की मांग में भी क्या आती जाएगी, कमी आती जाएगी। तो पहला पॉइंट था। फिर उत्पाद की विशेषताएं, उत्पाद की विशेषताएं भी मूल्य को प्रभावित करती है। नाशवान उत्पाद का मूल्य उसकी मांग और पूर्ति से क्या होता है, प्रभावित होता है। स्थान पत्र उत्पाद का मूल्य बहुत प्रतिस्थापन उत्पाद का मूल्य बहुत प्रतिस्पर्धी रखना पड़ता है। यदि उत्पाद जरूरी है तथा उसको कोई विकल्प नहीं है तो ऊंचा मूल्य भी हो सकता है। मान लो कोई उसका अल्टरनेटिव है ही नहीं तो उसका मूल्य ऊपर रखा जा सकता है। विलासिता की वस्तु का ऊंचा मूल्य हो सकता है, परंतु अधिक ऊंचा मूल्य उनकी मांग को क्या कर सकता है, कम कर सकता है। तो उत्पाद की विशेषता भी देखी जाती है कि वो महंगी है या सस्ती है, ये मांग और पूर्ति दोनों को प्रभावित करती है। थर्ड पॉइंट हमारा क्या है, उत्पाद की लागत। उत्पादों के निर्माण में कच्चा माल, शक्ति के साधन, श्रम पूंजी आदि संसाधनों की आवश्यकता पड़ती है। इनकी इनकी प्राप्ति की लागत भी संस्था के उत्पादों के मूल्य को प्रभावित करती है। लागत में स्थायी लागत, परिवर्तनशील लागत मतलब फिक्स कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट दोनों ही शामिल होते हैं। विपणनकर्ता के लिए उत्पाद का मूल्य निर्धारित करने से पूर्व, मतलब जब हम एक प्रोडक्ट का उत्पाद का मूल्य डिसाइड करेंगे तो सब ये ये पॉइंट्स मैटर करते हैं। उत्पाद की विशेषता, उत्पाद उत्पाद की लागत, और हमारा फर्स्ट था उत्पाद की मांग और उत्पाद की विशेषता, फिर उत्पाद की लागत, ये सारी चीज़ें मैटर करती है, क्योंकि मूल्य के अंतर्गत वस्तु की लागत ही प्राप्त नहीं की जाती बल्कि उचित लाभ भी प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। फोर्थ है हमारा वितरण के माध्यम। वस्तु उत्पादनकर्ता से उपभोक्ताओं तक जिन जिन माध्यमों से होकर जाती है उनका प्रभाव भी वस्तु के मूल्य पर पड़ता है। यदि वस्तु का वितरण मार्ग लंबा है और निर्माता और उपभोक्ता के बीच कोई मध्यस्थ है तो उन सभी मध्यस्थों को उचित लाभ देते हुए वस्तु का मूल्य अधिक निर्धारित करना होगा। यदि वितरण मार्ग छोटा है तो वस्तु का मूल्य, मतलब अगर वस्तु ज़्यादा दूर ले जानी है तो ज़्यादा उसमें वो जोड़ना पड़ेगा प्राइस, और अगर छोटी सी डिस्टेंस में है मतलब जहाँ पास में ही डिलीवरी करानी है तो फिर कम हो सकता प्राइस। तो ये डिपेंड करता है कि माध्यम कैसा यूज़ हो रहा है। मान लो अगर बहुत महंगी महंगी चीज़ों का यूज़ किया जा रहा है डिलीवरी के लिए और बहुत ज़्यादा पैसे लग रहे हैं तो फिर उसका प्राइस भी हाई होगा। तो ये हमारा फोर्थ पॉइंट था। पांचवा पॉइंट हमारा ग्राहकों की विशेषता है। वस्तु का मूल्य निर्धारित करते समय ग्राहकों की प्रकृति को भी ध्यान में रखना चाहिए। यदि ग्राहक औद्योगिक क्रेता है तो ऐसी वस्तु का मूल्य कम रखना चाहिए, क्योंकि ग्राहक को बाजार की पूर्ण जानकारी रहती है। यदि ग्राहक उपभोग क्रेता है तो उसको प्रथम ग्राहक की अपेक्षा अधिक मूल्य लिया जा सकता है। तो ग्राहकों की विशेषता भी मैटर करती है एक उत्पाद के निर्णय को डिसाइड करते समय।
प्रतियोगिता, हमने पहले भी पढ़ा, प्रतियोगिता भी मैटर करती है। एक उत्पादनकर्ता को अपनी वस्तु का मूल्य निर्धारित करते समय वस्तु के प्रतियोगियों का भी ध्यान रखना चाहिए। यदि वस्तु का मूल्य हम प्रतियोगी वस्तु की तुलना में अधिक रखेंगे तो हमारी वस्तु की मांग कम हो जाएगी और हमारी वस्तु प्रतियोगी वस्तु की तुलना में टिक नहीं पाएगी। अतः जिस वस्तु के प्रतियोगी उत्पादनकर्ता अधिक हो तो उस वस्तु का मूल्य प्रतियोगी वस्तु की तुलना में हमेशा कम रखना चाहिए। तो ये भी प्रतियोगिता भी ध्यान रखना। अगर मान लो हमारे सामने वाला जो है वो अगर कम रख रहा है और अगर हम ज़्यादा रख रहे हैं तो लोग उसकी वस्तु को खरीदेंगे क्योंकि वहाँ पर वो कम प्राइस में दे रहा है। तो इसलिए हमें अपने प्रतियोगिता को ध्यान में रखते हुए अपने प्राइस को ये वाला पॉइंट भी प्रभावित करता है। फिर व्यापारिक परंपरा, वस्तु का मूल्य निर्धारित करते समय व्यापारिक परंपराओं का भी ध्यान में रखना आवश्यक है, जैसे फ्रीज, टेलीविज़न, वॉशिंग मशीन के साथ गारंटी कार्डों कुछ समय तक की फ्री सर्विस दी जाती है। तो ये सब चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है। निर्माता के उद्देश्य, वस्तु का मूल्य निर्धारित करते समय निर्माताओं के उद्देश्यों को भी ध्यान में रखना चाहिए। निर्माता का उद्देश्य स्थिर मूल्य वाला, मलाई उतारने वाली नीति, अधिकतम लाभ प्राप्त करने वाली नीति, प्रतियोगिता को प्रोत्साहित करने वाली नीति, प्रतियोगिता से मिलने वाली नीति और बिक्री और लाभ कितना प्रतिशत आदि बातों को ध्यान में रखकर ही वस्तु का मूल्य निर्धारित किया जाता है। तो ये निर्माता के उद्देश्यों को भी ध्यान में रखते हुए मूल्य का निर्धारित निर्धारण किया जाता है। लास्ट है सरकारी नियंत्रण। विक्रय मूल्य नीति पर सरकारी नियंत्रण का भी नीति का भी प्रभाव पड़ता है। अतः मूल्य निर्धारित करते समय इसका ध्यान रखना आवश्यक है। सरकार आवश्यक वस्तु का अधिकतम मूल्य निर्धारित कर देती है। So thanks for watching my channel, for my my videos. I hope you will subscribe my channel and keep on watching my videos and share and like and hit the like button. Thank you. Once again we will meet soon in the next video.